Hello guys, welcome back to my new videos में बात करने वाले हम nifty 50 के बारे में कि कल आपकी किस तरीके से प्लानिंग होनी चाहिए। आज का दिन बहुत ही बढ़िया था, वन डायरेक्शन रैली देखने को मिली निफ्टी के अंदर एंड हमने वो कैप्चर भी किया। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट एक सौ दस रुपये का प्रीमियम 220 करवाया अपने मेंबर्स का और उन्होंने अच्छा खासा निफ्टी में मॉर्निंग में भी पैसा बनाया थोड़ा थोड़ा जब ये मूव मिला था हमको, और इवनिंग में भी पैसा बनाया। बीच में हमारा मार्केट आप देख सकते हो साइडवेज था एंड साइडवेज मार्केट में काम नहीं किया जाता है। तो जल्दी से देख लेते हैं आज का प्रॉफिट क्या रहा। आप लोग को मैंने bank nifty का क्या स्कैल्पिंग दिया था 200 पॉइंट का, हमारे मेंबर्स का प्रॉफिट, ट्रेड एंड स्कैल्पिंग सब कुछ देखेंगे जो हमारे टेलीग्राम पर आपको अवेलेबल है। यहाँ पर मैंने फिन निफ्टी का, bank nifty का ऑलरेडी वीडियो डाल दिया, आप चैनल पर अगर नए हो तो जल्दी से उनको देखो एंड समझो, then आप अपना फ्राइडे का प्लानिंग करो, ठीक है। अब यहाँ पर हम जाएंगे, ये रहा हमारा आज का दिन, यहाँ से शुरू होता है। तो यहाँ पर 1331 का प्रॉफिट आपको देखने को मिलेगा, then 642 का लॉस, 1429 का प्रॉफिट, 4816 का प्रॉफिट, then चार सौ रुपये का प्रॉफिट, छः सौ रुपये का प्रॉफिट, अठारह सौ का प्रॉफिट, सात हज़ार प्रॉफिट, सत्ताईस सौ, अट्ठाईस सौ का प्रॉफिट, पाँच हज़ार का प्रॉफिट, 1955 का प्रॉफिट, then उन्नीस हज़ार का प्रॉफिट, 8466 का प्रॉफिट। bank nifty का हमारा स्कैल्पिंग जो 2 बजे के आसपास था और ये प्रीमियम हमारा मोर देन 100 पॉइंट गया था वन डायरेक्शन में, उसके बाद थोड़ा सा होल्ड किया और फिर वापस से ऊपर निकला। 5000 का प्रॉफिट, 3000 का प्रॉफिट, 1600 का प्रॉफिट। nifty 50 का जो एक सौ तेरह रुपये का प्रीमियम है आप जाके ज़रूर चेक कर लेना, बाईस हज़ार, बाईस हज़ार का कॉल, एक सौ तेरह रुपये का प्रीमियम, ये दो सौ तीस चालीस तो आराम से गया ही होगा आज के दिन। यहाँ पर आप देखो 3350 का प्रॉफिट, 3500 का प्रॉफिट। ये हमारे कुछ मेंबर्स के स्क्रीनशॉट हैं जो आपके साथ मैंने शेयर किए हैं आज के दिन, जिन्होंने बढ़िया पैसा बनाया, आप देख सकते हैं। उसके अलावा 800 का प्रॉफिट, 28,000 का प्रॉफिट और ये हमारी वीडियोस। अब बात करें आपको ट्रेड कहाँ पे आज मैंने दिया था, ट्रेड दिया था मैंने आपको 46,800 के नीचे बोला था आपको पुट साइड में स्कैल्पिंग करने के लिए, और यहाँ से वन डायरेक्शन में 200 पॉइंट 300 पॉइंट का मूव था, अगर आपने कैप्चर किया होगा तो बहुत बढ़िया बात। अब कल की वीडियो मैंने आप लोग को एक इंपॉर्टेंट बात बताई थी, अगर आपने कल का वीडियो देखा है तो आपने ज़रूर पैसा यहाँ पर बनाया होगा सुबह ही सुबह। क्या मैंने आपको कल बोला था ज़रा बता देते हैं, then उसके बाद हम डिस्कशन करेंगे कि कल की आपकी क्या प्लानिंग होनी चाहिए। मैंने आपको कल क्लियर कट बोला था कि आप लोग प्लान कर सकते हैं अपनी ट्रेड कहाँ पर, 20,020 के नीचे। आप जाके कल का nifty 50 का वीडियो देखिए, आपको पता चल जाएगा। मैंने ये लेवल्स के नीचे आपको ट्रेड प्लान करने के लिए बोला था। एंड अगर आप देखोगे तो थर्ड कैंडल में हमने यहाँ से निकले। मैंने आपको बोला था क्या 20,020 के नीचे आप ट्रेड प्लान करोगे, छोटा सा रिस्क रहेगा। अगर हमारा मार्केट सॉरी बाईस हज़ार बीस, बाईस हज़ार के लेवल से वापस रिवर्स करता है तो आप एग्जिट कर दोगे कॉस्ट टू कॉस्ट, लेकिन अगर नीचे निकल जाता है तो आपको एक बढ़िया टारगेट देखने को मिल जाएगा। तो 22,020 से हमारा मार्केट फॉल किया और फॉल करता हुआ आया 22,070।
सुबह ही सुबह 50 पॉइंट आपके बन जाते अगर आपने कल की वीडियो देखी होती तो। वापस से बोलूँगा, आप जाके ज़रूर चेकआउट कर सकते हैं, not a problem for me, ठीक है। ये हमें पहला मूव मिला, मार्केट ने यहाँ पर सपोर्ट लिया, ये इसका सपोर्ट एरिया भी था कहीं ना कहीं पिछला, आप देख सकते हैं। हमने बात की थी अगर इस एरिया पे नहीं रुका तो हमारा मार्केट गैप फिल करेगा, जो कि उसने वापस जब फॉल किया है उस टाइम में गैप फिलिंग की है इसने, ठीक है। और मार्केट अपने अगले सपोर्ट एरिया से काफ़ी देर कंसोलिडेशन करने के बाद अपसाइड का मूव दिखाया, ठीक है। ये चीज़ हो गई क्लियर। आपको सुबह सुबह 50 पॉइंट का मूव मिल जाता अगर आप लोगों ने वीडियो देखा होता। अब मार्केट साइडवेज था, यहाँ पर एक अपॉर्चुनिटी बनी थी, लेकिन वो अपॉर्चुनिटी ग्रैब क्यों नहीं की गई उसके पीछे का मैं रीज़न बता देता हूँ। मार्केट में जब ये अपसाइड धीरे धीरे जाना चालू कर दिया था ना, ठीक है, धीरे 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 धीरे, तो यहाँ पर एक अपॉर्चुनिटी बन रही थी, वो अपॉर्चुनिटी मिस हुई। कैसे हुई? आप अगर इसको मिलाओगे ना तो यहाँ से एक ट्रेंड लाइन आएगी। मार्केट ने कहीं पर भी एक पुल बैक नहीं लिया। पुल बैक क्यों इंपॉर्टेंट इतना ज़्यादा होता है? फॉर एग्जांपल ये पुल बैक पर हमने अपनी ट्रेड, ट्रेड प्लान करी, ना कि यहाँ पर करनी, यहाँ पर चाहिए थी, करी यहाँ पर। कंफर्मेशन देखो, ये हमारा क्या था कल का, जहाँ पर मार्केट ने पुल बैक लिया था, यानी कि फाइनल जब मार्केट हमारा क्लोज हो रहा था तो यहाँ से फॉल किया था। आज की हमारी ओपनिंग भी यहीं थी और यहीं पर जाके मार्केट ने होल्ड किया और मार्केट ने एक पुल बैक का मौका दिया। देन हमने अपने मेंबर्स को इस लेवल पर ट्रेड प्लान करने के लिए बोला, जो कि था बाईस हज़ार समथिंग का कॉल एक सौ तेरह रुपये पे, जाके देख लेना। यहाँ से हमारे पास एक क्या सेफ्टी आती है कि हमारा अगर एसएल है तो मैक्स टू मैक्स एसएल ये है। अगर हमारा मार्केट ऊपर जाके वापस नीचे निकल जाएगा तो हम इसके नीचे अपना एसएल लेके निकल जाएंगे। अगर हम यहाँ कहीं पे ले रहे हैं तो फिर एसएल की जगह नहीं समझ आती कि एसएल कहाँ लगाया जाए, यहाँ का एसएल लगाया जाए, यहाँ का एसएल लगाया जाए, क्या मार्केट यहाँ से वापस रिवर्स कर जाएगा, तो वो एक दिक्कत आ गई थी। यहाँ पर एक रेड कैंडल बनती तो हम ट्रेड प्लान करते, लेकिन वैसा नहीं हुआ, इसीलिए मैंने इस एरिया में bank nifty में स्कैल्प करवा के दिया और वहाँ पे 100 पॉइंट से ऊपर बनाए भी हमारे मेंबर्स ने, जो आप देख सकते हैं। यहाँ से 22,100 से 22,200 ये पूरा मूव कैप्चर हुआ, इसमें 100 प्लस पॉइंट हमारा NIFTY 50 का प्रीमियम मूव किया है। तो ये आज का हो गया हमारा दिन खत्म। अब हम बात करेंगे कि कल की प्लानिंग क्या होनी चाहिए। तो मार्केट ने बहुत ही बढ़िया बाउंस किया है, मार्केट वापस अपने हाई पर आ गया है, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। अब देखो, इसको मैं वापस नीचे कर दूंगा, आप लोग लगा लेना यहाँ पर एक नया। हमारी कल की ट्रेडिंग, ट्रेडिंग प्लानिंग जो है वो कॉल साइड में इसके ऊपर रहने वाली है 22,250 के ऊपर। तब तक हम कॉल में प्लान नहीं करेंगे। अगर सुबह सुबह मोमेंटम के साथ निकलता है तो आप डायरेक्ट ट्रेड ले सकते हैं। अगर आप डायरेक्ट ट्रेड नहीं लेना चाहते तो एक रेड कैंडल यानी कि एक पुल बैक का वेट करो, यानी कि यहाँ से ऊपर निकले एक पुल बैक आए तब आप ट्रेड प्लान करो। दो तरीके हैं, कैसे भी जा सकते हो। जो डायरेक्ट प्लानिंग होती है वो थोड़ा सा रिस्की रहती है बस। क्यों रिस्की रहती है? कभी-कभी ऐसा होता है कि मार्केट फेक निकल जाएगा, विक ऊपर बना देगा, कैंडल नीचे क्लोज कर देगा, ये एक होता है दिक्कत। क्लोजिंग ऊपर आएगी तो हमारा मार्केट कल बढ़िया अपसाइड के लेवल्स देखने वाला है, no doubt in that. But हमारी प्लानिंग जो है वो 22,250 के ऊपर ही रहने वाली है, इतना आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है। अब बात करें फॉर the downside level, तो मार्केट में हमें एक ये जोन देखने को मिल रहा है, एक छोटा सा यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ठीक है, जिधर हम प्लानिंग कर सकते हैं। ये प्लानिंग लाइव मार्केट में हो सकती है, अभी मैं आपको बोलूँगा तो कहीं ना कहीं फंस सकते हो आप लोग, आप लोग ट्रेड ले लोगे, कहीं ना कहीं घूम गया मार्केट, then what. तो मेरे अकॉर्डिंग आपको क्या करना है, ये वाला लेवल निकलने दो, ठीक है। ये हमारा काफ़ी बार सपोर्ट रेजिस्टेंस की तरह काम किया है, तो मैं बोलूँगा कि 22,175 के नीचे क्लोज करने दो, तो हमारा मार्केट वापस से आपको 40-50 पॉइंट का मूव दे देगा डाउन साइड में, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये हमारा काफ़ी बार एरिया ऐसा रहा है जहाँ पर सपोर्ट रेजिस्टेंस बने हैं। तो अगर मैं आपको बोलूँगा कि यहाँ कहीं पे आप ट्रेड लो तो हो सकता है मार्केट इधर से रिवर्स कर जाए, तो मैं बोलूँगा सेफ साइड के लिए आपको एक, एक बार इसको बाईस से एक सौ पचहत्तर के नीचे, सत्तर के नीचे आने दो, तब हम ट्रेड प्लान करेंगे डाउन साइड के लिए, और बड़ा टारगेट हो सकता है क्योंकि 22,100 तक हमारा मार्केट ईजिली वापस गिर सकता है इस केस के अंदर। अगर यहाँ भी नहीं टिका मार्केट तो फिर हमारा मार्केट 22,050 पे आ जाएगा, जहाँ पर इसको लास्ट बाउंस मिला है, ये मार्केट फिर यहाँ पर रुकेगा आके। आई होप आपको समझ में आ गई है प्लानिंग, कॉल साइड में कब जाना है, पुट साइड में कब जाना है। इंपॉर्टेंट लेवल वो मैं आपको सुबह प्रोवाइड करा दूंगा अपने टेलीग्राम के ऊपर। तो आपका काम क्या है, जल्दी से जाओ टेलीग्राम को ज्वाइन करो, इंपॉर्टेंट है आपके लिए। वहीं पर आपको स्कैल्पिंग का मौका मिलेगा, वहीं पर आपको लर्निंग मिलेगी, वहीं पर आपको हमारे मेंबर्स को जो मैं बताता हूँ, ट्रेड देता हूँ, वो देखने को मिलेगा। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, टेलीग्राम को ज्वाइन करो, कमेंट सेक्शन में जो पूछना है मेरे से पूछ सकते हो, मैं उसका आंसर आपको करके दे दूंगा, नॉट अ प्रॉब्लम। सीखने पर ज़्यादा फोकस करो, ओवर ट्रेड नहीं करो, लॉसेस कम से कम होने चाहिए, प्रॉफिट बड़े से बड़े करने का ट्राई किया करो। Thank you so much.